संख्या के बावजूद इस महामारी के ग्राफ को कम करने में, इसे नियंत्रित करने में सफल रहा है। केंद्र सरकार द्वारा उठाए गए कड़े कदमों और भारतवासियों द्वारा इसका कड़ाई से पालन का असर पूरी दुनिया को नजर आ रहा है। आज कोविड उन्नीस की आगे की रणनीति के बारे में चर्चा करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वो बात कर रहे हैं और इसके अलावा भी इस वक्त क्या कुछ है ताजा अपडेट कोरोना को लेकर बताएंगे अगले आधे घंटे में इस विशेष कार्यक्रम कोरोना पर नजर में। मैं हूं जया सिन्हा। सबसे पहले इस वक्त की फास्ट न्यूज। तो प्रधानमंत्री ने किया मुख्यमंत्रियों के साथ संवाद, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की उनके साथ बातचीत। कहा राज्य करे आम लोगों के जीवन को छूने वाले सुधार। कोविड उन्नीस से निपटने के लिए बताई दो गज दूरी के मंत्र का पालन करने की जरूरत। रेड जोन को ऑरेंज और फिर ग्रीन जोन में बदलने की दिशा में काम करने पर दिया जोर। आईसीएमआर ने राज्यों को दिया परामर्श, चीन से आए रैपिड टेस्टिंग किट के प्रयोग को बंद करने की दी सलाह। देश को दिया भरोसा, कहा पर्याप्त संख्या में है टेस्टिंग किट। डॉक्टर द्वारा निर्धारित कोविड उन्नीस के हल्के लक्षण वाले और पूर्व लक्षण अवस्था के मामलों को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी किए होम आइसोलेशन के लिए दिशा निर्देश। जिन लोगों के घरों में है सेल्फ आइसोलेशन की पर्याप्त सुविधा, वो अपने घर में ही रह सकते हैं आइसोलेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने देश भर के एम्स समेत देश के दस बड़े मेडिकल संस्थानों के साथ की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक। कहा आने वाली चुनौतियों के लिए रहे तैयार। अस्पतालों ने कहा संसाधनों की कमी नहीं। देश भर में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या इक्कीस हजार छह सौ बत्तीस। कोरोना वायरस से नौ सौ चौंतीस लोगों की मौत। अब तक छह हजार आठ सौ अड़सठ मरीज उपचार के बाद हुए ठीक। दुनिया भर में कोविड उन्नीस के मामले बढ़कर हुए तीस लाख इकतालीस हजार से ज्यादा। मरने वालों का आंकड़ा दो लाख ग्यारह हजार के पार। अमेरिका के अलावा स्पेन, इटली और फ्रांस कोरोना से दुनिया में सबसे ज्यादा प्रभावित। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच WHO ने दी चेतावनी। कोविड उन्नीस महामारी अपने अंत से है अभी भी बहुत दूर। दुनिया भर में वैक्सीन की कमी और सामान्य स्वास्थ्य सेवाओं में बाधा को लेकर जताई चिंता।
तो बात कर लेते हैं इस वक्त की सबसे अहम ताजा अपडेट की। तो केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने बेहद कम लक्षण वाले कोरोना मरीजों के होम आइसोलेशन के संबंध में नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए वर्तमान में कोविड 19 के सभी संदिग्ध और पुष्ट मामलों को आइसोलेट कर अस्पतालों में रखा जा रहा है। हालाँकि बहुत कम लक्षणों वाले मरीजों को उनके निवास पर ही सेल्फ आइसोलेशन की अपेक्षित सुविधा होने पर होम आइसोलेशन का विकल्प अब होगा। हम आपको बता दें कि होम आइसोलेशन के लिए क्या कुछ है पात्रता। चिकित्सक द्वारा मरीज में बहुत ही कम लक्षण मिले हो, रोगी के घर पर सेल्फ आइसोलेशन की पर्याप्त व्यवस्था हो, मरीज की देखभाल के लिए हर समय एक व्यक्ति रहना चाहिए और इस पूरी अवधि के दौरान देखभालकर्ता और अस्पताल के बीच संपर्क बना रहे। डॉक्टरों द्वारा निर्धारित और प्रोटोकॉल के अनुसार हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन प्रोफिलेक्सिस लेनी चाहिए। मोबाइल पर आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करें और यह हर समय सक्रिय रहना चाहिए। रोगी नियमित रूप से अपने स्वास्थ्य की स्थिति के बारे में डिस्ट्रिक्ट सर्विलांस ऑफिसर को सूचित करेगा। रोगी सेल्फ आइसोलेशन से जुड़ी एक अंडरटेकिंग भी भर कर देगा। और ऐसे में आपको चिकित्सा की जरूरत कब होगी? जब रोगी को सांस लेने में कठिनाई हो, छाती में लगातार दर्द या दबाव महसूस हो, मानसिक भ्रम या उठने में असमर्थता, होठों या चेहरे का नीला पड़ना, चिकित्सक की सलाह आप ले सकते हैं जरूर। और होम आइसोलेशन की समाप्ति कब होगी? मरीज में यदि लक्षण समाप्त हो जाएँ और निगरानी करने वाला चिकित्सा अधिकारी लैब परीक्षण के बाद संक्रमण मुक्त होने का प्रमाण पत्र दे दे, तब आप इस संक्रमण से मुक्त पाए जाएँगे और आप इस सेल्फ आइसोलेशन को खत्म कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल ये बहुत ही जरूरी दिशा निर्देश जारी किए गए हैं स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से कि किस तरह से अगर आपके घर में पूरी तरह से सुविधा है तो आप घर में ही खुद को आइसोलेट कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कि भारत में कोविड 19 की ताजा स्थिति क्या है। बात करें भारत की तो इस वक्त देश भर में कोरोना वायरस के सक्रिय मामलों की संख्या 21,632 हो गई है। राहत की बात यह है कि अब तक 6,868 मरीज पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं और वो ठीक होने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी दी जा चुकी है। देश भर में कोरोना की वजह से 934 लोगों की मौत हुई है। तो ये ताजा आंकड़े इस वक्त कोरोना के, और सरकार की कोशिश है कि लॉकडाउन के जरिए कोरोना संक्रमण को काबू में रखा जाए और इसीलिए सरकार लोगों से अपने घरों में रहने की लगातार अपील कर रही है। तो ये लॉकडाउन के जितने भी नियम हैं उसका कड़ाई से पालन करना आपके लिए इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरी है।
और कोरोना संकट के बीच केंद्र सरकार लगातार राज्यों के साथ संवाद कर रही है और इस बात का जायजा ले रही है कि राज्यों में कोरोना संक्रमण की स्थिति क्या है और किन कदमों को उठाए जाने की जरूरत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल एक बार फिर राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ इसे लेकर चर्चा की। सरकार द्वारा समय पर उठाए गए ठोस कदमों की बदौलत भारत अनगिनत लोगों की जिंदगी की रक्षा करने में कामयाब रहा है। पीएम ने दो गज दूरी के मंत्र का पालन करने की जरूरत पर बल दिया और राज्यों से अपील करते हुए कहा कि वे आम लोगों के जीवन में सुधार लाने के लिए काम करें।
कोरोना के खतरे से निपटने के लिए देश भर में जंग जारी है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार लगातार इस मामले में कदम उठा रही है और कोरोना महामारी को रोकने की कोशिश में लगी है। देश भर में तीन मई तक के लिए लॉकडाउन है और इस दौरान सभी राज्य इसका पालन कर रहे हैं। कोविड से निपटने के लिए पीएम राज्यों के साथ लगातार सलाह मशवरा करते रहे हैं। कोविड 19 से निपटने हेतु आगे की रणनीति तैयार करने के लिए सोमवार को पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ विचार विमर्श किया। इस बैठक में पीएम ने राज्यों के विचारों को सुना, साथ ही अपनी भी बात रखी। प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए चलाए जा रहे देशव्यापी अभियान को जारी रखने के साथ देश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने पर भी समान रूप से ध्यान देने की जरूरत पर बल दिया। प्रधानमंत्री ने कहा, लॉकडाउन के सकारात्मक परिणाम मिले हैं और देश ने डेढ़ महीने में हजारों जानें बचाने में सफलता हासिल की है। प्रधानमंत्री ने कहा कि मार्च की शुरुआत में भारत समेत तमाम देशों की स्थिति एक जैसी थी, लेकिन समय पर उठाए गए ठोस कदमों की बदौलत भारत अनगिनत लोगों की जिंदगी की रक्षा करने में सक्षम रहा है। हालाँकि उन्होंने आगाह करते हुए कहा कि वायरस का खतरा अभी खत्म नहीं हुआ है और निरंतर सतर्क रहना सबसे अधिक जरूरी है। पीएम ने कहा कि विशेषज्ञों के अनुसार कोरोना वायरस का प्रभाव आने वाले महीनों में भी दिखाई देगा। प्रधानमंत्री ने दो गज दूरी के मंत्र का पालन करने की जरूरत बताई और कहा कि मास्क और फेस कवर अब आने वाले समय में जीवन का हिस्सा बन जाएँगे। प्रधानमंत्री ने अर्थव्यवस्था की स्थिति का भी जिक्र किया और कहा, हमें कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई के साथ अर्थव्यवस्था को भी समान रूप से अहमियत देने की जरूरत है। उन्होंने प्रौद्योगिकी का अधिक से अधिक उपयोग करने के महत्व और इसके साथ ही सुधार लाने वाले उपायों को अपनाने में समय का सदुपयोग करने पर विशेष जोर दिया। प्रधानमंत्री ने ज्यादा से ज्यादा लोगों के आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि हमें बहादुर बनना होगा और आम नागरिकों के जीवन को बेहतर वाले सुधारों को आगे बढ़ाना होगा। उन्होंने यह भी सुझाव दिया कि विश्वविद्यालयों के लोगों को महामारी से लड़ने की एकीकृत रणनीति तैयार करने के कार्य से जोड़ा जा सकता है। साथ ही अनुसंधान के साथ साथ नवाचार को और भी मजबूत बनाया जा सकता है। उन्होंने राज्य सरकारों से अपने अपने प्रदेशों में पड़ने वाले हॉटस्पॉट यानी रेड जोन में लॉकडाउन के दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करने पर जोर दिया। उन्होंने मुख्यमंत्रियों से कहा कि कोरोना संकट से निपटने के लिए राज्यों के प्रयास संक्रमण से प्रभावित रेड जोन इलाकों को कम प्रभाव वाले ऑरेंज जोन में और फिर संक्रमण मुक्त ग्रीन जोन में तब्दील करने पर केंद्रित होने चाहिए।
विदेशों में रहने वाले भारतीयों को वापस लाने के मुद्दे पर पीएम ने कहा कि ये इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए किया जाना चाहिए कि उन्हें कोई असुविधा न हो और उनके परिवार पर किसी भी तरह का जोखिम न हो। बैठक में मुख्यमंत्रियों ने संकट की इस घड़ी में प्रधानमंत्री के नेतृत्व की प्रशंसा की और उनके द्वारा कोरोना वायरस से लड़ने के लिए उठाए गए प्रयासों को भी रेखांकित किया। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर कड़ी निगरानी रखने की आवश्यकता के बारे में बात की और आर्थिक चुनौतियों का जिक्र भी किया। इन नेताओं ने कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में पुलिस बल और चिकित्सा कर्मियों द्वारा किए गए अनुकरणीय कार्यों के लिए उनके प्रति आभार व्यक्त किया। उन्होंने स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे को और मजबूत करने की जरूरत को रेखांकित किया। बैठक में गृह मंत्री अमित शाह और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के अलावा तमाम वरिष्ठ अधिकारी और विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल हुए। यह मुख्यमंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री की इस तरह की चौथी चर्चा थी, जो इससे पहले 20 मार्च, 2 अप्रैल और 11 अप्रैल 2020 को भी आयोजित की गई थी। सुधाकर दास के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, डीडी न्यूज।
तो सही समय पर कड़े फैसले उठाने का असर नजर आ रहा है, लेकिन सतर्कता अभी भी जरूरी है, खासतौर पर जो रेड जोन वाले इलाके हैं और उन्हें संक्रमण मुक्त करने के लिए इस वक्त हम सभी को प्रयासरत रहना चाहिए। तो कोरोना महामारी के बीच कई तरह की झूठी खबरें भी प्रसारित हो रही हैं, जिससे लोगों को सचेत रहना चाहिए। एक ऐसी अखबार में निकाला है कि सरकार केंद्रीय कर्मियों के कुछ और भत्ते और खर्चों में कटौती करेगी। जब पीआईबी फैक्ट चेक ने इसकी पड़ताल की तो यह गलत साबित हुआ। केंद्र सरकार अपने कर्मचारियों के विभिन्न भत्तों में कोई कटौती नहीं कर रहा है। और कोरोना महामारी के बीच कई झूठे खबरें फैलाई जा रही हैं। लगातार हम आपको बता रहे हैं कि ऐसी खबर है कि नए कोरोना वायरस को मारने में हैंड ड्रायर्स यानी कि हाथ सुखाने की जो मशीन है वो बेहद प्रभावी है। पीआईबी की फैक्ट चेक टीम ने इसकी पड़ताल की और इसकी हकीकत को सामने लाया। नए कोरोना वायरस को मारने में हैंड ड्रायर्स प्रभावी नहीं है। जी हाँ, और वायरस से बचने के लिए आपको अल्कोहल युक्त सैनिटाइजर या फिर साबुन से नियमित रूप से अपना हाथ धोना चाहिए। जो ये हैंड ड्रायर्स होते हैं उससे आपको कोई भी फायदा नहीं होगा, आपका कोई बचाव नहीं होगा। इसलिए हैंड सैनिटाइज करें और हाथ को साबुन से धोते रहें। और आइए अब बात कर लेते हैं कि कोरोना की इस वक्त खिलाफ जो ग्राउंड जीरो पे जंग जारी है उसकी क्या स्थिति है। तो हम आपको बता दें कि कोविड 19 को लेकर ग्राउंड जीरो पे लगातार इस वक्त कार्रवाई जारी है।
तो इस वक्त ग्राउंड जीरो पे क्या कुछ स्थिति है, हम आपको बता दें कि कोविड 19 से जुड़े भेदभाव की लगातार खबरें आ रही हैं। तो कोविड 19 के संक्रमितों से या इसकी रोकथाम में लगे लोगों से भेदभाव बिल्कुल ना करें, इसे रोकें, लोगों को जागरूक करें, इसके खिलाफ आवाज जरूर उठाएं। हम आपको बताएं कि जो आवश्यक सेवा प्रदान करने वालों हैं उनका हौसला आप बढ़ाएं, उनका सहयोग करें। स्वास्थ्य मंत्रालय और सरकारी सोर्सेज और WHO द्वारा जो जानकारी दी गई है सिर्फ उसे ही साझा करें। क्रॉस चेक करें किसी भी जानकारी को, कोई भी गलत न्यूज या कोई भी जो अफवाह है उसे आगे ना बढ़ाएं। और जो सकारात्मक कहानियां हैं इस कोविड 19 की रोकथाम को लेकर वो आप जरूर उसको साझा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस वक्त हमारे स्क्रीन पर भी कि जो भी आवश्यक सेवाएं जो इस वक्त प्रदान कर रहे हैं, जो तमाम वो जो लोग हैं उनको आपको सहयोग करना है, उनका हौसला बढ़ाना है और केवल जो प्रमाणिक जानकारी है जो स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी की गई है या फिर किसी सरकारी स्रोत से, पीआईबी की फैक्ट चेक टीम को आप लगातार देख सकते हैं। विभिन्न जो वेबसाइट्स हैं, सरकारी वेबसाइट्स, उन पर आप नजर डाल सकते हैं। WHO की तरफ से लगातार अपडेट दिए जा रहे हैं, उनको आप चेक करें और सिर्फ उसी जानकारी को आप साझा करें। कोविड 19 से जुड़े भेदभाव को रोकने में आपको अपना सहयोग देना होगा और यही वजह है कि आपको जितनी भी आवश्यक सेवाएं जो इस वक्त लोग प्रदान कर रहे हैं, जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं, जो हमारे मेडिकल टीम है, जो हमारे स्वास्थ्य कर्मी हैं, सफाई कर्मी हैं, तमाम वो लोग इस वक्त जो जरूरतमंदों को तक जरूरी चीजें पहुंचा रहे हैं, उनसे आपको भेदभाव नहीं करना है। उनके बारे में आपको अच्छी बातें करनी है, उनका सहयोग करना है, उनका हौसला बढ़ाना है। और कोरोना संक्रमण के कारण जारी लॉकडाउन में जहां सवारी रेलगाड़ियां 3 मई तक के लिए रद्द हैं, तो वहीं खाद्य सामग्री, कोयला, पेट्रोलियम पदार्थों, दवाई, स्वास्थ्य संबंधी उपकरणों को मालगाड़ियों और स्पेशल पार्सल ट्रेन के जरिए देश भर में चलाया जा रहा है। साथ ही गृह मंत्रालय के दिशा निर्देश के बाद अब भारतीय रेल ने कई जगहों पर निर्माण कार्य भी शुरू कर दिया है।
जान भी जहान भी। लॉकडाउन के बीच जहां भारतीय रेल देश के कोने कोने तक सभी जरूरी सामानों को पहुंचाने का काम कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर ने कई जगहों पर काम शुरू कर दिया है। तकरीबन आठ राज्यों से होकर गुजरने वाली ये योजना 3000 किलोमीटर से भी ज्यादा लंबी है, जिसमें पूर्वी कॉरिडोर पश्चिम बंगाल के डानकुनी से पंजाब के लुधियाना और पश्चिमी कॉरिडोर उत्तर प्रदेश के दादरी से मुंबई के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट को जोड़ेगी। ग्राहकों को गारंटी युक्त, तेज, ऊर्जा दक्ष एवं पर्यावरण हितैषी ट्रांसपोर्ट प्रदान करना, समग्र सप्लाई चेन मैनेजमेंट को प्रोत्साहित करना, ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक की प्रति इकाई लागत में कमी लाना।
जो लेबर है वो हमारे प्रोजेक्ट की बैकबोन है, बिना लेबर के काम नहीं होता है, तो उनका पूरी तरह से ध्यान रखा गया। फिर जब चौदह पंद्रह अप्रैल को एमएचए ने एक ऑफिस ऑर्डर जारी किया जिससे कि हम अपना काम शुरू कर सकते थे। तो उसमें फिर हमने सारे चीफ सेक्रेटरीज़ को, पांच स्टेट के चीफ सेक्रेटरीज़ को लेटर लिखा और उनसे परमिशन ली और हमने उनको ये प्रॉमिस किया कि जितनी लेबर है साइट पे हम उसी से काम कराएंगे, वही मशीनरी होगी और वही मटेरियल होगा।
वहीं दूसरी तरफ भारतीय रेल के कपूरथला सवारी डिब्बा कारखाना ने भी अर्थव्यवस्था को मजबूती देने के लिए 23 अप्रैल से उत्पादन कार्य शुरू कर दिया है। गृह मंत्रालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री में 3500 से ज्यादा कर्मचारियों ने सवारी रेल डिब्बा बनाना शुरू कर दिया है। 1986 में स्थापित कपूरथला रेल डिब्बा कारखाना में प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी एवं तृतीय श्रेणी वातानुकूलित शयनयान डब्बे, non AC luggage cum brake van, refrigerated parcel van, उच्च क्षमता पार्सल वैन, दुर्घटना राहत गाड़ी, डाक डिब्बे, coaching container, plate, double decker डिब्बा आदि का निर्माण किया जाता है।
रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला ने अपना प्रोडक्शन शुरू कर दिया है और इसमें करीब 3700 एम्प्लॉयज़ डेली काम पे आ रहे हैं। लगभग 50% स्ट्रेंथ है जो उसमें आ रहे हैं। एक बहुत महत्वपूर्ण केयर हमने इसमें ले रखी है कि जो भी स्टाफ हमारा कैंपस के अंदर रहता है उनको ही हमने अलाउ किया है, जिससे कि उस स्टाफ का किसी भी तरह का आना जाना बाहर की दुनिया से नहीं है और वो लोग डेली काम पे आ रहे हैं।
देश की बढ़ती अर्थव्यवस्था के साथ साथ इसकी ऊर्जा जरूरतें भी लगातार बढ़ रही है और ऐसे में औद्योगिक विकास की गति को तेज और मूलभूत ढांचा निर्माण के लिए भी माल यातायात प्रणाली को सुदृढ़ बनाने से लेकर रेल कोच के उत्पादन तक भारतीय रेल की भूमिका काफी अहम है। अभिषेक सिंह की रिपोर्ट, डीडी न्यूज।
और कोरोना महामारी में लॉकडाउन के चलते हजारों लोग अपने घरों से दूर फंसे हुए हैं। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में सबसे ज्यादा प्रतियोगी छात्र छात्राएं फंसे हुए हैं। यहां फंसे हजारों छात्र छात्राओं को योगी सरकार ने बड़ी राहत देते हुए सभी को घरों तक पहुंचाने के निर्देश जारी किए हैं। छात्रों को विभिन्न बसों के माध्यम से उनके घर भेजा जा रहा है। प्रयागराज में फंसे छात्रों की अनुमानित संख्या लगभग 9 से दस हजार बताई जा रही है। इन सभी छात्र और छात्राओं को 300 बसें संचालित कर उनके जिलों में चरणबद्ध तरीके से पहुंचाया जा रहा है। और कोविड 19 के प्रकोप के बीच भी कुछ राज्यों से अच्छी खबर सामने आ रही है। और शिमला के ऊना जिले के महतपुर में एक निजी स्कूल में पढ़ने वाली बेटियां इन दिनों कोरोना योद्धा की भूमिका निभा रही हैं। लॉकडाउन होने के बाद स्कूल बंद होने पर ये बेटियां अपने घर नहीं गई, बल्कि अपने स्कूल के समाज सेवी प्रधानाचार्य के साथ मिलकर प्रतिदिन 100 से अधिक पुलिस व होमगार्ड जवानों को भोजन पहुंचा रही हैं। पेश एक रिपोर्ट।
लॉकडाउन व कर्फ्यू के दौरान दूसरे जिलों में फंसे लोग जहां एक ओर अपने घरों को जाने के लिए आतुर हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश में ऊना जिले के महतपुर स्थित एक निजी स्कूल में पढ़ने वाली ये बेटियां इन दिनों कोरोना योद्धा के रूप में काम कर रही हैं। ये बेटियां प्रदेश के विभिन्न जिलों से संबंध रखती हैं और लॉकडाउन के बाद अपने घरों को जाने की बजाय उन्होंने समाज सेवा का फैसला लिया है। अपने स्कूल के समाजसेवी प्रधानाचार्य के आग्रह पर ये बेटियां सुरक्षा ड्यूटी में तैनात लगभग 100 पुलिस व होमगार्ड जवानों को प्रतिदिन खाना मुहैया करवा रही हैं। अपने घरों से दूर रहने की इन बेटियों के माथे पर शिकन तक नहीं है और इन्हें इस बात का गर्व है कि देश में संकट की इस घड़ी में वे देश सेवा कर रही हैं।
ई कॉमर्स का कोर्स कर रहे थे। अब लॉकडाउन के दौरान हम फंसे हुए हैं तो फिर हर्षवर्धन सर हमें खाना वगैरह प्रोवाइड करवा रहे हैं। जाना तो हम घर चाहते थे पर मतलब लॉकडाउन की वजह से नहीं जा पा रहे हैं तो इसलिए हम फ्री बैठे हुए थे रूम तो हमने सोचा कि जहाँ से हमें खाना आ रहा है वहाँ से हम मतलब खाना बनाने में हेल्प करवा देते हैं भाई।
स्कूल में मिस्टर हर्षवर्धन सिंह ने तो हमें मतलब खाना प्रोवाइड करवाया। हमें बहुत अच्छा लगा। हम सोच रहे थे कि इनकी हेल्प करवाएंगे, फिर हमने बात की तो हमें अच्छा लग रहा है यहाँ पे मतलब सबके लिए खाना जा रहा है और हमें अच्छा लग रहा है यहाँ पे मतलब सेवा करना।
जैसे प्रधानमंत्री जी ने हमें जो भी सावधानियां बरतने को कहा हुआ है लॉकडाउन के दौरान, तो वो हमें करनी चाहिए। और जो लोग जैसे भाग रहे हैं इधर उधर, भाग जा रहे हैं यहाँ से इधर, तो वो अच्छा नहीं है, सबके लिए हानिकारक ही है वो जो भी कर रहे हैं। सो ऐसा ना करें प्लीज़। और हम भी यहाँ पे रुके हुए हैं, हम भी अपने पेशेंस रखा हुआ है कि जहाँ पे हो सेफ रहो। हमारी फैमिली भी ऐसे ही बोलती है कि जहाँ पे हो वहीं पे सेफ रहो।
तो प्रिंसिपल है वो हमें खाना प्रोवाइड कर रहे हैं और वो पहले अकेले करते थे तो हम भी उनके साथ हेल्प करवा रहे हैं। तो।
स्कूल के प्रधानाचार्य हर्षवर्धन ने बताया कि उन्होंने अपने दम पर ही सुरक्षा जवानों को दो वक्त का खाना खिलाने का निर्णय लिया है, लेकिन स्कूल की बेटियों से मिले सहयोग ने उनकी ताकत को दोगुना कर दिया है।
इतने बॉर्डर एरियाज पे जो पुलिस वाले जो तैनात किए गए कि कोई भी जो है चोरी छुपे जो है हमारी बॉर्डर्स के अंदर जो है एंटर ना कर सके, तो वहाँ पे जो पुलिस वाले लगे हुए थे उनके लिए खाने की जो बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। तो मैंने एक दिन जाके सभी पुलिस वालों से पूछा कि सर हम आप लोगों को जो स्कूल की तरफ से सारा का सारा खाना प्रोवाइड करवाएंगे। तो फिर हमने एक मुहिम स्टार्ट की कि कोई भी जो है भूखा ना सोए। ये लड़कियां थी, इन्होंने पूछा कि सर आप लोग हमें जैसे खाना प्रोवाइड करवा रहे हैं, पुलिस वालों को करवा रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि सर हम भी आप लोगों के साथ जो है ना काम करना चाहते हैं, सारा दिन हम लोग रूम पे रहते हैं तो बड़ा हमें प्रॉब्लम है, इस बहाने हम लोग लोगों की सेवा भी करेंगे और हमारा जो है टाइम जो है वो अच्छे से गुजर जाएगा, हमें घर पे जाने की चिंता नहीं रहेगी और हम प्रधानमंत्री जी को पूरी तरीके से सपोर्ट कर सकेंगे। तो पाँच-पाँच लड़कियाँ डेली आती हैं और यहाँ खाना बनाती हैं।
अपने समय को समाज सेवा में लगाकर इन बेटियों ने ऐसे लोगों के लिए एक अनुकरणीय मिसाल पेश की है जो लॉकडाउन में फंसे होने के कारण या तो परेशान हैं या अपने घरों को जाने के लिए आतुर। ऊना से राजीव के साथ नंदिनी मित्तल, डीडी न्यूज़, शिमला।
यकीनन प्रधानमंत्री के आह्वान की जब इस तरह से जनता जब अनुसरण करती है तो इतनी खूबसूरत तस्वीर निकल कर आती है। और चाय उद्योग के लिए एक राहत भरी खबर यहाँ पर आ रही है। कोविड 19 के कारण बनी परिस्थितियों के बीच भी इस साल कांगड़ा चाय की पैदावार पर ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। ऐसा माना जा रहा था कि लॉकडाउन के पहले दौर में चाय बागानों तक पहुँचने में लगी रोक से इस बार चाय उत्पादन का आंकड़ा प्रभावित हो सकता है। अब सरकार द्वारा दी गई राहत के साथ श्रमिक चाय बागानों में अप्रैल अप्रैल में लॉकडाउन के बाद सफल बनाने में जुट गए हैं।
प्रोडक्शन लाया इनफॉर्मल सेक्टर को छोड़ के जो लोग हैंडमेड टी बुटीक टी बनाता है, जैसे गाँव में लोग चाय बनाता है, तो वो छोड़ के जो 9.2 लाख जो हम लोग रिकॉर्डेड प्रोडक्शन हिसाब से जो लास्ट ईयर कांगड़ा इंडस्ट्री का ओवरऑल प्रोडक्शन देखा, इस साल भी हम लोग उम्मीद कर सकता है जैसे मौसम का जो सपोर्ट मिल रहा है उसमें वो बरकरार रहने का ही ज़्यादातर चांस है।
और लगभग एक महीने के लॉकडाउन के बाद बिहार में सड़क निर्माण का कार्य एक बार फिर से शुरू हो गया है। जिला प्रशासन लॉकडाउन में कार्य करने की स्वीकृति दी है, जिसकी शुरुआत गया एनएच बयासी सड़क मार्ग पर फोर लेन सड़क निर्माण कार्य से हुआ है। काम में लगे कर्मचारी, पदाधिकारी और मजदूरों को काम से पहले सैनिटाइज भी किया जा रहा है। सैनिटाइज करने के लिए मशीन भी लगाई गई है। काम के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का भी ध्यान रखा जा रहा है। लॉकडाउन में महीने भर से घरों में बंद मजदूरों को काम मिलने से उनमें उत्साह का माहौल है।
यहाँ पे जो गायत्री प्रोजेक्ट का काम चल रहा है वो प्रधानमंत्री के गाइडलाइन के अनुसार चल रहा है। हमारे यहाँ लगभग 120 लेबर काम कर रहे हैं, सारे प्लांट मशीनरी चालू है। जितने गाइडलाइंस हैं हम लोग पूरा पालन कर रहे हैं और सब जितने स्टाफ हैं सबको सैनिटाइज कर रहे हैं। हम लोग सब अपना डिस्टेंस बना के काम करते हैं।
तो बिल्कुल सुरक्षा मानकों का खास ख्याल रखा जा रहा है और एक बार फिर यहाँ पर कामकाज की जबरदस्त शुरुआत हो गई है। और कोविड 19 के संकट के समय जरूरतमंदों की मदद के लिए कई हाथ आगे आए हैं। सरकार, एनजीओ और कई लोग उनकी लगातार सहायता करने में जुटे हुए हैं। इसी के तहत सूरत के भाजपा विधायक हर्ष सिंघवी खाने के पैकेट वरिष्ठ नागरिकों तक पहुँचा रहे हैं जो अपने घरों में अकेले रहते हैं। रोजाना करीब तेरह सौ से अधिक लोगों को भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। खाने के पैकेट में दो सब्जी, रोटी, चावल, सलाद और दूध की बोतल होती है, जिससे कि वरिष्ठ नागरिकों को दूध लेने के लिए बाहर ना जाना पड़े।
और पूरी दुनिया इस समय कोरोना महामारी से बेहाल है, लेकिन इस बीच यहाँ पर खबर आ रही है सूरत से, जहाँ हर कोई इससे बचाव में अपनी अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है। इसी के मद्देनजर गुजरात में सूरत के वरछा इलाके के कुछ कलाकारों ने सड़क पर पेंटिंग बनाई है, जिसमें संदेश दिया गया है कि समाज में कोरोना वायरस का किस तरह से प्रसार हो रहा है और लॉकडाउन के नियमों का पालन कर हम कोरोना से बच सकते हैं। और कोरोना संकट के समय मुंबई की मेयर किशोरी पेडनेकर ने एक मिसाल पेश की है। किशोरी जी पहले एक नर्स थी और उन्होंने कोविड 19 रोगियों की सेवा के लिए अपनी पुरानी वर्दी फिर से पहन ली है और वे देर रात की शिफ्ट में अपनी सेवाएँ दे रही हैं। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि मुंबई के लिए कुछ भी करूँगी, हम घर से काम नहीं कर सकते हैं, हम आपके लिए मैदान में हैं, अपने घर पर रहें और अपना ध्यान रखें। और आइए अब देखते हैं कि दुनिया भर में कोरोना का क्या हाल है इस वक्त।